Hello everyone, how are you all guys? I hope that you're doing super duper amazing. तो बच्चा पार्टी, आज है हमारा lecture number 5। I hope that you must have enjoyed your all the previous session out there. मैं हूं Akhilesh Daga और जो बच्चे यहाँ पर पहली बार देख रहे हैं इस सेशन को, मैं आपको बता दूं, आपको यहाँ पर चारों सब्जेक्ट्स वन स्टॉप सोल्यूशन मिलेगा ca Foundation के लिए। So absolutely you can watch all the previous sessions of on this channel for CA Foundation. ठीक है जी, तो मैं अपने बारे में बता देता हूँ फटाफट से। मैं एक रिसर्च एनालिस्ट हूँ, मैं एक इन्वेस्टमेंट एडवाइजर हूँ, but I am a teacher, I am a educator by passion. पिछले 7 सालों से मैं पढ़ा रहा हूँ और मैंने करीबन 25,000 से ज्यादा बच्चों को पढ़ाया है जी। 98 has been the highest in economics. हर साल बहुत सारे बच्चे 90 प्लस स्कोर करते हैं इकोनॉमिक्स में। मैं इंटर पर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, ये 50 मार्क्स का सब्जेक्ट होता है, ये भी मैं पढ़ाता हूँ। और बच्चा party, I am also a corporate trainer, जहां पर मैं फाइनेंस जैसे टॉपिक्स पर बहुत ही अच्छे लेक्चर्स वहां पर कंडक्ट करते रहता हूँ बीच बीच में। सो, बढ़ते हैं आगे। ये तो मेरा इंट्रोडक्शन बहुत सारे बच्चों को पता चल ही गया होगा, बट यस, ये बताना जरूरी है क्योंकि बहुत सारे बच्चे कई बार पहली बार सपोज ये देख रहे होंगे तो उन्हें पता होना चाहिए वो किससे पढ़ रहे हैं। ठीक है, अब फटाफट से मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज करवाऊंगा और आज हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं जहां पर इकोनॉमिक सिस्टम के बारे में समझने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने स्कोप कवर किया, उसके पहले हम लोगों ने फीचर्स ऑफ इकोनॉमिक्स कवर किया, उसके पहले हम लोगों ने माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स देखा, उसके पहले हम लोगों ने बेसिक ऑफ इकोनॉमिक्स देखा और कुछ इकोनॉमिस्ट के नाम देख लिए। इतना कुछ हम लोगों ने कर लिया बहुत ही जबरदस्त तरीके से। लेकिन बच्चा पार्टी, खास बात यह है कि मैं आपको फटाफट से पहले ये तो बता दूं, हमारी टीम से इंट्रोड्यूस करवा देता हूं विस्तार में, थोड़ा 2 मिनट लूंगा आपके, ठीक है, 1-2 मिनट, और सारे टीचर्स के बारे में यहाँ पर मैं आपको कुछ बता देता हूं। तो नकुल सर जो है कि हमें अकाउंटेंसी पढ़ाते हैं, तुमने उनके लेक्चर्स देखे ही होंगे, बहुत ही प्रैक्टिकल अप्रोच से पढ़ाते हैं, है ना। बहुत मजा आएगा आपको क्योंकि यहाँ पर इंटर के बहुत सारे न्यू चैप्टर्स ऐड हो गए हैं न्यू सिलेबस में, एंड बहुत ही पेशेंस के साथ आप एंजॉय करोगे उनकी क्लास। ये बड़े ही मजाकिया है ना, हमारे दिल्ली वाले सर है, ये बहुत ही मजाकिया है, मैं उनसे मिला हूँ कई बार and he is absolutely amazing. चाहे तुम साइंस के भी स्टूडेंट रहोगे तो भी आई गारंटी यू आप लोग बहुत अच्छे से उनसे पढ़ पाओगे। फिर है हमारे शशांक भैया जो कि आपको लॉ पढ़ाने वाले हैं, और लॉ शशांक भैया और अंकित सर ये दोनों भी आपको पढ़ाने वाले हैं लॉ। ज्यादातर यहाँ पर मैं आपको यही कहना चाहूंगा, न्यू सिलेबस है, न्यू सब्जेक्ट है लॉ तुम्हें ऑल टुगेदर, तो लॉ इंटरेस्टिंग है, मजा आता है। लेकिन एक चीज याद रखना कि राइटिंग प्रैक्टिस भी साथ साथ में करते रहना, जो कि आपके टीचर्स आपको आगे बता ही देंगे, लेकिन मजा बहुत आता है लॉ पढ़ने में। फिर है हमारे मैथमेटिक्स के सर, है ना, हितेश सर, जो कि I would say that बहुत ज्यादा मतलब इनको एक्सपीरियंस रहा है, जहां पर ये बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम पर इन ये मैथमेटिक्स पढ़ा, पढ़ाते हैं। सो, इन्हें पता है कि कहां पर क्रिटिकलिटीज होती है, कहां पर बच्चा फंस जाता है, कहां पर कोई कैलकुलेटेड ट्रिक्स यूज करनी है, कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट होती है। तो बहुत ही अच्छी तरीके से, क्योंकि ये सब्जेक्ट बहुत डरावना होता है और ये सर को भी पता है कि कॉमर्स के बच्चे जनरली थोड़ा सा डरते हैं मैथमेटिक्स से, तो he takes care of all that things. He also gives you the different strategies कि तुम इन चैप्टर्स पर ज्यादा फोकस कर लो, फिर तुम पास हो जाओगे। इन चैप्टर्स पर और कर लिया तो तुम्हें अच्छे मार्क्स आएंगे, इन चैप्टर्स को और भी अच्छे से कर लिया तो तुम फोड़ दोगे, है ना। तो आपने देखा होगा, तो शॉर्ट्स जाकर देख लेना, कुछ क्वाड्रा स्ट्रेटेजी बताते हैं, अलग-अलग टाइप की स्ट्रेटेजीज बताते रहते हैं सर, ठीक है। और आपको इकोनॉमिक्स की तो टेंशन लेने की जरूरत है नहीं, क्योंकि मैं पिछले सात सालों से पढ़ा रहा हूँ, हर अटेम्प्ट में भर भर कर बच्चा नाइन्टी प्लस लेकर आता है, तो आपको तो टेंशन लेने की कोई जरूरत है ही नहीं। तो ये हम हैं संकल्प टीम और हम आपको पढ़ाने वाले हैं। पंद्रह तारीख से बैच शुरू हो रही है, जो कि आज से ही बैच शुरू हो रही है हमारी। और मजे की बात बताएं आपको क्या है, मजे की बात यह है कि आप लोगों को यहां पर यह देखना आपके सामने सेवन डेज फ्री ट्रायल दिया है हम लोगों ने। तो पंद्रह, सोलह और सत्रह में जाकर एनरोल कर लेना संकल्प बैच में, फ्री में लेक्चर्स देखो सात दिन के लिए। जिस दिन एनरोल करोगे वहां से सात दिन फ्री, वहां से सात दिन absolutely free. Yes, you heard that right. तो फटाफट से जाकर एनरोल कर लीजिए जवाड़ी, डिस्क्रिप्शन में तुम्हें लिंक मिल जाएगी, जाकर एनरोल करो। तुम्हें प्लस पर हमारे प्लेटफॉर्म पर कैसे रेज हैंड का फीचर है, कैसे पीडीएफ्स तुम डाउनलोड कर सकते हो, जो हमने क्लास में लिखा है उसके साथ एनोटेशंस के साथ, वो सारी चीजें, सारे फीचर्स तुम्हें यहाँ पर पता चल जाएंगे। बहुत मजा आएगा। तुम डाउनलोडेड फॉर्म में बाद में देख सकते हो, तुम लाइव देखना है लाइव देख सकते हो, बहुत ही अमेजिंग फीचर्स है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ये है तुम्हारा टाइम टेबल। इस समय पर तुम जाइएगा और लाइव लेक्चर्स देखिएगा। प्लेटफॉर्म का पूरा की पूरा क्या कीजिए, प्लेटफॉर्म का मजा लीजिए। प्लेटफॉर्म पर जाकर देखिए किस तरीके से experience the feel over there कि किस तरीके से तुम्हारी ऑनलाइन क्लासेस होने वाली है। तो ये वाली जो चीज है अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, इसका आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो and share it with all the students out there. हम यहाँ पर, हमें भरोसा है कि आपको सारी चीजें बहुत अच्छी लगेगी, इसलिए यहाँ पर एब्सोल्युटली आपको फ्री दिया है। देखो फ्री दिया है, हमें पता है कि तुम्हें अच्छा लगेगा वो सारी चीजें, तो हमें पता है कि तुम्हें टीचिंग भी अच्छी लगेगी and therefore it has been given free. But हाँ, सेवन डेज के लिए फ्री होगा, लेकिन एनरोल आपको पंद्रह से सत्रह के बीच में करना है, ठीक है जी, गॉट इट। चलिए देन शुरुआत करते हैं आज के डायरेक्टली टॉपिक के साथ। लास्ट में अभी रिवीजन करेंगे, अभी डायरेक्टली आगे बढ़ते हैं एक न्यू कॉन्सेप्ट के साथ, ऑल टुगेदर न्यू कॉन्सेप्ट, ठीक है जी।
ये सब कुछ हम लोगों ने कर लिया था। तो आज हम लोग यहाँ पर शुरुआत करते हैं एक न्यू टॉपिक की, जहाँ पर हम डिस्कस करने वाले सेंट्रल प्रॉब्लम ऑफ इकोनॉमिक्स। क्या? Central problem of economics. तो सेंट्रल प्रॉब्लम ऑफ इकोनॉमिक्स क्या है? तीन प्रॉब्लम है। What to produce, how to produce, for whom to produce. क्या है? What to produce, how to produce, for whom to produce. What to produce में क्या आता है? What to produce में, what to produce में मैं कंज्यूमर गुड्स को प्रोड्यूस करूँ या मैं कैपिटल गुड्स को प्रोड्यूस करूँ। What to produce में क्या आता है? मैं कंज्यूमर गुड्स को प्रोड्यूस करूँ या फिर मैं कैपिटल गुड्स को प्रोड्यूस करूँ। How to produce में क्या आता है? मैं कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यूज करूँ कि मैं लेबर इंटेंसिव टेक्निक यूज करूँ। क्या? कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक या फिर labour intensive technique. Capital intensive technique या फिर labour intensive technique. And for whom to produce में क्या आता है? होम टू प्रोड्यूस में equal distribution. Equal distribution, equal distribution मतलब क्या है? Equal distribution of income, equal distribution of goods and services. ये क्या होता है सर? बेटा इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम मतलब ये नहीं कि सबको इतना इतना एक एक करोड़ बांट दो। No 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 no. Equal distribution of income या फिर equal distribution of goods and services का मतलब होता है कि जहाँ पर तुम सारी की सारी नेसेसिटीज को, है ना, सारी की सारी नेसेसिटीज को तुम क्या करो, तो सारे लोगों की नेसेसिटीज एटलीस्ट पूरी होनी चाहिए, बेसिक नेसेसिटीज पूरी होनी चाहिए, उसको कहते हैं हम लोग equal distribution of goods and services. Equal distribution of goods and services. ठीक है जी, got it everyone? So there should be a gap between rich and poor. There should be gap between rich and poor. ठीक है जी, so there should be equal distribution. There should be gap between the rich and poor. Capital intensive technique and labor intensive technique. तो हम लोग यहाँ पर मशीनरीज का ज्यादा इस्तेमाल करें प्रोडक्शन में कि लेबर का ज्यादा इस्तेमाल करें, इसके लिए कोई थंब रूल है क्या? The answer is no, इसके लिए कोई थंब रूल नहीं है। जो कंट्री में कैपिटल गुड्स ज्यादा अवेलेबल है तो हम लोग कैपिटल इंटेंसिव यूज करेंगे। जिस कंट्री में ज्यादा मशीनरीज अवेलेबल है, ज्यादा पैसा है, तो हम लोग कैपिटल इंटेंसिव करेंगे। जिस कंट्री में लेबर ज्यादा है, जिस कंट्री में लेबर ज्यादा है, पॉपुलेशन ज्यादा है, हम लोग लेबर इंटेंसिव टेक्निक्स यूज करेंगे। हालाँकि ऐसी कोई कंट्री नहीं है जो कि फुल्ली सीआईटी यूज करती है या फुल्ली एलआईटी यूज करती है। No, there is a combination of CIT and LIT. ये कॉम्बिनेशन डिपेंड्स करता है कंट्री टू कंट्री, वो कौन सी स्कीम यहाँ पर अपनाएँगे, कौन सी टेक्निक यहाँ पर अपनाएँगे। तो ये होती है तीन प्रॉब्लम्स हमारी, what to produce, how to produce and for whom to produce. What to produce में आता है कंज्यूमर गुड्स या कैपिटल गुड्स।
हाउ टू प्रोड्यूस में आता है कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक या labour intensive technique. And for whom to produce में आता है there should be equal distribution between the goods and services. क्योंकि क्या होता है कि रिच लोग रिच होते जाते हैं, पुअर लोग पुअर होते जाते हैं, गैप इंक्रीज होते जाता है और सारी की सारी चीज इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी हो जाएगी। सो वी बिलीव दैट कि हर एक इंसान की बेसिक नेसेसिटी तो पूरी होनी ही चाहिए। लेकिन सर इसके बारे में कौन सोचेगा, इसके बारे में कौन डिसाइड करेगा कि क्या हमें, क्या हमें प्रोड्यूस करना चाहिए, कैसे करना चाहिए and for whom? The answer to this is वहां के कंट्री की इकोनॉमिक सिस्टम ये डिसाइड करेगी। क्या कंट्री का इकोनॉमिक सिस्टम डिसाइड करेगा? What do you mean by this? कोई भी कंट्री में डिफरेंट तरीके से कामकाज चलता है। जैसे कि यूएसए वगैरह में तुम जाओगे तो वहां पर Capitalist Economic System होता है, तो वो Capitalist Economic System होता है, तो वहां के जो लोग हैं वो डिसाइड करेंगे कि उनको क्या करना है। सोशलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम चाइना जैसे कंट्रीज में होती है, तो चाइना में सोशलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम है, तो वहां की वो जो, अ, रूल कर रहा है, जो वहां की सरकार है, वो डिसाइड करेगी। मिक्स्ड इकोनॉमिक सिस्टम मतलब क्या है? डेमोक्रेसी। जैसे कि इंडिया में there is a mixed economic system, थोड़ा सा कैपिटलिज्म भी है, थोड़ा सा प्राइवेटाइजेशन भी है, थोड़ा सा गवर्नमेंट कंट्रोल भी है, थोड़ा सा गवर्नमेंट कंट्रोल भी है। तो there is a mix of both. So now we are going to see all these things in detail, और इस पर बहुत सारे सवाल आते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत ही इजी टॉपिक है और बहुत मजा आता है क्योंकि हम लोग को लिटरली पता चलता है कि कौन सी कंट्री किस तरीके से कामकाज करती है। सो, पहले तो हमारे सामने प्रॉब्लम्स आए कि what to produce, how to produce and for whom to produce. What to produce, how to produce and for whom to produce. What to produce में कंज्यूमर गुड्स की capital goods, how to produce में capital intensive technique and labour intensive technique, and for whom to produce में equal distribution of goods and services. तो यहां पर हम सबसे पहला टाइप करने वाले डिस्कस जो कि Capitalist Economic System. आज हमारा डिस्कशन पूरा की पूरा Capitalist Economic System के आसपास ही घूमने वाला है। तो let us try to understand what is capitalist economic system. तो Capitalist Economic System को समझने के लिए हम लोग यहां पर ये वाला जो है ना लेफ्ट वाला रेड रेड वाले लोग, उनके ऊपर डिस्कशन करने वाले। ये देखो, इसके हाथ में क्या है बेटा? पैसा। इसके हाथ में क्या है? पैसा। इसके हाथ में क्या है? पैसा। तो भाइयों और बहनों, क्या पैसा पैसा करती है, क्यों पैसे पे क्यों मरती?
गाना नहीं गा रहा हूं मैं, आपको बताना चाहता हूं कि ये लोग किस पर फोकस कर रहे हैं। पैसा, पैसा एंड ओनली पैसा। They are just thinking about अपना सपना मनी मनी, अपना सपना मनी मनी, अपना सपना money money. They are just thinking about profit, profit and profit. उनका मोटो क्या है, उनका ऑब्जेक्टिव क्या है? उनका ऑब्जेक्टिव है पैसा कमाना, उनका ऑब्जेक्टिव है प्रॉफिट कमाना, उनका ऑब्जेक्टिव है हम जो चाहते हैं वही करेंगे, उनका ऑब्जेक्टिव है फ्रीडम ऑफ ट्रेड, उनका ऑब्जेक्टिव है no objection from the government, हमें जो करना है हमें करने कोई परमिशन दे। तो भाइयों और बहनों, कैपिटलिज्म में क्या होता है? कैपिटलिज्म में I want to tell you that they are focusing on the money, they are focusing on the profit, they are focusing on the private ownership, private ownership. Got it everyone? आई बात समझ? आई बात समझ everyone? Are you getting this? तो यहां पर देखिए बच्चा पार्टी, ऑन कॉन्ट्ररी सोशलिज्म क्या है? सोशलिज्म में देखो ये पैसा लेकर जा रहा था, गाना गा रहा था, मैं तो रास्ते से जा रहा था ना, रास्ते से जा रहा था, क्या पैसा लेकर जा रहा था। लेकिन क्या हुआ इसके साथ? इसके साथ दो लोगों ने उसके ऊपर बंदूक रख दी और उनसे कहा कि पैसा लेकर कहां पर जा रहे हो, क्या दिन भर पैसों के बारे में सोचते हो? तुमने सोसाइटी के लिए कुछ सोचा? तुम प्रॉफिट कमा रहे हो लेकिन at the cost of hurting the society. Social welfare किधर है? सोशल वेलफेयर को इग्नोर कर रहे हो, सोसाइटी को इग्नोर कर रहे हो। तो सोशलिज्म में इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि सोशियो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, पैसा भी कमाना है लेकिन इकोनॉमी मतलब सोशल वेलफेयर के साथ, सोशियो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव। यहां पर क्या है? Only profit objective. So try to understand what I am telling. Capitalism में they are focusing only on, capitalism में they are focusing only on, socialism में they are telling that कि सब पैसा ही सब कुछ नहीं है। सोशलिज्म में they are telling that पैसा तो कमा लेंगे लेकिन not at the cost of hurting the environment, not at the cost of hurting the people, not at the cost of ये सारी चीजों को इग्नोर।
तो ये दोनों कॉन्सेप्ट को एकदम डिटेल्ड में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो वन बाय वन जाते हैं। सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं किसको, Capitalist Economic System को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, क्लियर है? देखना अभी देखना कैपिटलिज्म में क्या होता है। कैपिटलिज्म में what are they talking about? वो कहते हैं कि जैसे कि मैंने कहा ये लोग ना मतलब अपना ही सोचते हैं, केवल खुद का सोचते हैं। तो कैपिटलिज्म में ओनरशिप जो होती है वो प्राइवेट होती है, प्राइवेट मतलब मेरी ओनरशिप रहेगी, मेरी खुद की ओनरशिप रहेगी, मेरी प्राइवेट ओनरशिप रहेगी। ये पेन किसका है? मेरा है। ये मोबाइल किसका है? मेरा है। इस पर पूरा मेरा हक है। वो फैक्ट्री किसकी है? मेरी है। वो लैंड किसका है? मेरा पर्सनल है। तो ओनरशिप जो होती है यहां पर वो प्राइवेट ओनरशिप होती है, वो होती है प्राइवेट ओनरशिप। सोशलिज्म में क्या होता है? सड़क जो है, सड़क, रास्ता जो है, रोड जो है, वो किसका होता है? सबका होता है ना। हम ऐसे कोई रास्ते से आड़ी टेढ़ी गाड़ी चलाता है तो हम उसको क्या कहते हैं? ए, हाँ कैसे गाड़ी चला रहा है, ये रास्ता तेरे पप्पा का है क्या? ये रास्ता तेरे पप्पा का है क्या? तो बोलता है नहीं। तो फिर अच्छे से चलाने। तो वो प्राइवेट ओनरशिप है क्या? नहीं। वो कौन सी है? सोशल ओनरशिप है, कलेक्टिव ओनरशिप है, कलेक्टिव। लेकिन कैपिटलिज्म में you are having the private ownership, private ownership खुद का, राइट। प्रॉफिट मोटिव क्या है? यहां पर ये लोग कहते हैं कि इनका एक ही मकसद होता है, अपना सपना मनी मनी। मतलब इनको सिर्फ एक ही चीज चाहिए, प्रॉफिट, प्रॉफिट एंड प्रॉफिट। यहां पर लोगों को यह होता है कि यार सोशल वेलफेयर छोड़ो यार, मतलब है ना, लोग अपना अपना देख लेंगे, अपना अपना देखते हैं। तो ये लोग सोशल वेलफेयर में बिलीव करते हैं क्या? द आंसर इज नो। कोई भी सोशल वेलफेयर वगैरह में ये लोग बिलीव नहीं करते हैं, बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते हैं। तो ये लोग किसके बारे में देख रहे हैं यहां पर? Only and only profit, only and only profit motive, ठीक है। यहां पर ये किसके बारे में देख रहे हैं? ओनरशिप, प्राइवेट ओनरशिप, ठीक है। यहां पर कंज्यूमर सॉवरेनिटी का मतलब क्या होता है? कंज्यूमर सॉवरेनिटी, कंज्यूमर सॉवरेनिटी मतलब होता है कस्टमर सेटिस्फैक्शन। सर यहां पर कस्टमर सेटिस्फैक्शन कैसे होगा बताते हैं। कस्टमर सेटिस्फैक्शन क्यों होगा वो बताते हैं। कैपिटलिज्म में होता है तुमको freedom of trade. Freedom of trade का मतलब क्या होता है हम बताते हैं आपको।
और कैपिटलिज्म में होता है freedom of, freedom of trade and freedom of choice. या फिर तुम इसको ऐसे भी लिख सकते हो, फ्रीडम ऑफ ट्रेड और freedom of enterprise, freedom of enterprise. अब मुझे आप लोग बता दो, जब मैं कह रहा हूँ फ्रीडम ऑफ ट्रेड या फिर freedom of enterprise, what do you mean by that? मैं एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हूँ, मेरे को कोई बिजनेस करना है और जो मेरे को बिजनेस कर, करना है मैं कुछ भी कर सकता हूँ, जिसमें ज्यादा प्रॉफिट है वो कर सकता हूँ। मुझे यहाँ पर किसी की परमिशन की जरूरत नहीं है, मुझे यहाँ पर कोई भी सरकार की परमिशन नहीं है, मुझे ना ही कोई ज्यादा, अ, लिटिगे, अ, क्या है रेगुलेशंस रूल्स में जाना है। Whatever is more profitable for me, I can definitely do that. पहले जमाने में ऐसा नहीं होता था, कोई ना कोई किंग होता था, एम्परर होता था, सरकार होती थी, तो तुम्हें बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस आते थे, लाइसेंसिंग लेना पड़ता था, परमिशंस लेनी पड़ती थी, डॉक्यूमेंटेशंस करने पड़ते थे। तो तुम लोगों को पहले फ्रीडम नहीं था। तुम लोग सोचते रहोगे तो फ्रीडम ऑफ ट्रेड मतलब ये क्या कुछ नई बात थोड़ी ना है, फ्रीडम तो कुछ किसी को भी नहीं बेटा, पहले नहीं हुआ करता था फ्रीडम, पहले फ्रीडम नहीं हुआ करता था। तो ये freedom of trade and freedom of enterprise का मतलब क्या है कि you can do whatever you want to do, you can trade in the goods and services that you feel are right for you. So freedom of choice क्या है? पहले कोई चॉइस नहीं होता था कस्टमर के पास भी, वही गवर्नमेंट ने जो जिन दो तीन लोगों को लाइसेंस दिया है वो गुड्स को प्रोड्यूस करते थे, वही दो तीन लोग धंधा करते थे। तुम्हारे पास कोई वैरायटी नहीं थी कि दस दुकानें घूमो और फिर सिलेक्ट करो। नो नो नो, तुम्हारे पास ऐसा कोई चॉइस ही नहीं था। वो दो दुकान है, वो तीन दुकान है, वहीं पर जाना है, और प्राइसेस भी डिसाइडेड होती थी गवर्नमेंट के थ्रू। अब वैसा नहीं है, अब ये लोग अपने अपने हिसाब से प्राइसेस रख सकते हैं। तुमको भी एज अ कंज्यूमर चॉइस होगी। क्या चॉइस होगी? You can select the goods that you want and you can select कि कहाँ से मुझे परचेस करना है, क्योंकि यहाँ पर अभी वो दो तीन दुकानें नहीं है, यहाँ पर दस बारह पंद्रह बीस है ना, जितनी भी दुकानें हैं उतनी दुकानें हैं। You get the variety. अब ज्यादा यहाँ पर दुकानें हैं तो ज्यादा कंपटीशन बढ़ गया। कंपटीशन जब भी ज्यादा बढ़ता है तो लोगों को क्या डर होता है कि यार यार वो तो मेरे पास नहीं आएगा, वो तो दूसरे दुकान में चले जाएगा। तो ज्यादा अगर कंपटीशन इंक्रीज हुआ तो क्वालिटी इंप्रोवाइज हो जाएगी, बराबर ना, क्योंकि सबको एक अच्छी क्वालिटी रखना है, क्योंकि तुम्हारी दुकान चलनी चाहिए। तो क्वालिटी अगर अच्छी होगी तो प्राइसिंग, प्राइसिंग भी रीजनेबल रहेगी, क्योंकि अगर मैंने ज्यादा प्राइस रखी तो दूसरे के पास चले जाएँगे। तो मुझे यहाँ पर एज अ कंज्यूमर देखो, कंपटीशन बढ़ने के कारण मुझे बहुत ज्यादा वैरायटी मिल गई, मुझे अच्छी क्वालिटी मिल गया, वो भी रीजनेबल प्राइस पर मिल गया। तो हुआ नहीं कंज्यूमर सॉवरेनिटी? बिल्कुल हुआ। तो कंज्यूमर सॉवरेनिटी किस पर डिपेंडेंट है? देखो कितने सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व थे। फ्रीडम ऑफ ट्रेड के कारण, कंपटीशन के कारण अच्छा प्राइस मिल गया। तो गाइस समझने की कोशिश करना, क्या है, समझने की कोशिश करना। जैसे कि फॉर एग्जांपल मुझे बताना, अब यहां पर तुम तुम्हारे मम्मी के साथ शॉपिंग करने गए, ठीक है। Let us से एक लड़की है अंजलि, ठीक है, अंजलि उसके मॉम के साथ शॉपिंग करने जाती है और अंजलि यहां पर एक मार्केट है, उस मार्केट में जाती है और यहां पर बहुत सारा दुकानें हैं, बहुत सारी दुकानें हैं, लाइन से एकदम दुकानें हैं। और मम्मी के साथ जो शॉपिंग करने जाता है उनको बहुत अच्छे से पता है भाई क्या होता है। मैं आपको बताता हूँ कहानी क्या होती है। अब अंजलि पहले यहां पर ये दुकान नंबर वन में गई, two three four five six seven eight nine ten and eleven. Anjali दुकान नंबर वन में गई, शॉप नंबर वन में। अंजलि ने कुछ साड़ी देखी, ऐसा जबरदस्त साड़ी था वहां पर, ठीक है। मुझे बताओ, कोई भी लड़की है ना पहले ही दुकान में जाकर डायरेक्टली शॉपिंग कर कर आती है क्या? कमेंट सेक्शन में मेरे को बताओ। Come on everyone, tell me. The answer is absolutely no यार। मतलब वो शॉपिंग का फायदा ही क्या अगर तुम्हें पहले ही दुकान में जाकर खरीदना है, ये हो ही नहीं सकता है भाई, है ना। अगर ये किसी के साथ हो गया तो they are from the parallel universe, मतलब वो दूसरे दुनिया से है, ऐसा कभी नहीं हो सकता है, ठीक है। तो अंजलि और उसकी मम्मी यहाँ पर साड़ी देखने गए, बहुत सारी साड़ी देखी है ना, पूरी दुकान इधर उधर कर दी, और बताओ और बताओ, दूसरा कोई टाइप बताओ, दूसरा कोई डिजाइन बताओ, दूसरा कोई कलर बताओ, ठीक है। उनको दो साड़ीज पसंद भी आ, आ चुकी थी, टू साड़ीज, लेकिन अभी कुछ रीजन तो देना पड़ेगा ना। तो उस दुकानदार को पता है मम्मी क्या कहती है, देखना चालाक, मॉम्स आर सुपर मॉम्स, है ना, मतलब इनके आगे और कोई है ही नहीं, मतलब है ना, super moms, directly super moms. Mummy, mummy को अभी मना करना है क्योंकि मम्मी को अभी ये सारी दुकानें ज-, में जाना है और सारे जगह पर स्टॉक चेक करना है, सारे जगह की प्राइसिंग चेक करनी है। तो मम्मी ने पता है क्या कहा दुकानदार से, भैया कोई ऐसी साड़ी है क्या, मतलब ये अच्छी लगी है लेकिन ना मजा नहीं आ रहा है, एक ऐसी साड़ी दिखाओ, ठीक है, एक ऐसी साड़ी दिखाओ जिसमें कलर जो है ना वो ये साड़ी वाला जैसा चाहिए, डिजाइन जो है ना ये दूसरी साड़ी वाली जैसी चाहिए, हाँ कलर ये साड़ी जैसा, डिजाइन दूसरे साड़ी जैसी, और उसका कपड़े का जो फैब्रिक है ना वो ये वाली साड़ी जैसा है। अगर ऐसी कोई साड़ी है जिसमें ये तीनों गुण है, <laughs> ऐसी कोई साड़ी है जिसमें ये तीनों गुण है, कलर ये, कपड़ा ये और डिजाइन ये, ऐसी कोई साड़ी होगी तो बताओ। है?
शॉपकीपर भी लाइक ये भाई ये क्या हो गया मेरे साथ, हे माँ माता जी हमें माफ कीजिए, ऐसा कुछ नहीं है हमारे पास, हमने पूरी साड़ी जो भी थी वो बता दी। माता जी अगर आपको नहीं लेना है तो सीधा सीधा कह देती थी, ये क्या बोल रहे हो माता जी आप। अंजलि की मम्मी को अभी बोला माता जी प्लीज। माता जी का कॉन्फिडेंस अभी भी नहीं गिरा। मम्मी ने कहा अरे नहीं नहीं होगी आपके पास यार, देखो देखो देखो। बोलता है नहीं है मैडम, नहीं नहीं होगी आपके पास, देखो आपके पास से हम हमेशा लेके जाते हैं, आपके पास बहुत वैरायटी होती है, आप चेक करना एक बार, हम ना हमें एक काम है, हम लोग सिर्फ वो आधे घंटे में आते हैं, है ना, तब तक दूसरा काम कर कर आते हैं। आप वैसे ये दो साड़ियां साइड में रखो, ये दो साड़ी तो हमें पसंद आई है, लेकिन एक और साड़ी अगर ऐसी टाइप की कोई साड़ी मिल जाए ना तो हम वो लेकर चले जाएंगे, ठीक है, आप ये साइड में रखो। बार्गेनिंग सब कर लिया, वैरायटी सारी चेक कर ली। अब देखना ये माँ बेटी जो है ना, अंजलि और उसकी मम्मी, ये दोनों माँ बेटी मिलकर यहां पर गए, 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 यहां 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 यहां, है ना, ऐसे करते करते बेटा मतलब मस्त कितना डेढ़ घंटा हो गया, नाइन्टी मिनट्स हो गए। इसके साथ साथ बीच में है ना, बीच में भेलपुरी खा रहे हैं, इसी कैंप कॉम्प्लेक्स में भेलपुरी खा रहे हैं, है ना, या अलग अलग कुछ चीजें थोड़ा सा खाते खाते फिर दूसरे दूसरे दुकानों में जा रहे हैं। और फिर उनको क्या लगा, अरे नहीं यार वो पहली वाली दुकान में ना वही साड़ी अच्छी थी, चलो जाकर वही लेते हैं। फिर घूम कर आते हैं और फिर अंजलि की मम्मी क्या कहती है, अरे भैया ऐसी कोई साड़ी मिली क्या आपको? बोलता है नहीं। अरे क्या भैया, ठीक है ये वाली पैक कर देना, ये दो साड़ी, और रेट बराबर लगाना, ठीक है। देखो बाजू में तो इतने में ही मिल रहा है, लेकिन हम पहले यहीं पर आए क्योंकि हम यहां से देख कर गए थे और तुमने बहुत अच्छे से सारी चीजें बताई थी। वैसे तो बाजू में मिल रही है वो, लेकिन आप ही बराबर से रेट लगा दो। शॉपकीपर is like क्या है यार ये, हाँ क्या मजाक हो रहा है मेरे साथ, मतलब तुमने सारा प्राइस दूसरी जगह से कंपेयर कर दिया और तुमने पूरा की पूरा देख भी लिया, and now you are telling, है ना। अब ये बेचारा शॉपकीपर कंफ्यूज होकर कहता है कि अरे मैडम सब जगह पर जाकर आ गई है, कहीं दूसरे जगह पर सस्ते में मिल गई तो चलो ठीक है अपन इसको बराबर भाव लगाते हैं, और फिर वो बेच देता है। तो आप समझ रहे हो क्या इसमें कस्टमर का कितना सेटिस्फेक्शन है। अब जाकर अंजलि और उसकी मम्मी को अच्छा लग रहा है, हाँ मतलब शॉपिंग करने का फील आ रहा है भाई, पूरा डेढ़ घंटा सारी दुकानों में जाकर देखने के बाद। तो ये होता है कैपिटलिज्म में कि कैपिटलिज्म में कंपटीशन ज्यादा होता है, कैपिटलिज्म में वैरायटी ज्यादा मिलेगी, कैपिटलिज्म में रीजनेबल प्राइस मिलेगा, और कैपिटलिज्म में दुकानदार भी खुश, कस्टमर भी खुश, सब लोग खुश, है ना। Because there is a freedom of trade, there is freedom of enterprise, there is freedom of choice as well. Got it everyone? समझ आ रही है बातें? तो ये देखिए कंज्यूमर सॉवरेनिटी वाला पॉइंट हमने बहुत अच्छे से यहां पर देख लिया।
कंपटीशन एंड रीजनेबल प्राइसेस, ये भी पॉइंट हमने देख लिया। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज यहां पर होता है। Why there is optimum utilization of resources over here, tell me. Easy है ना, अगर मेरे को प्रॉफिट ज्यादा करना है तो मैं वेस्टेज कम करूंगा, क्योंकि अगर मैं वेस्टेज कम करूंगा तो मेरी कॉस्ट कम होगी, और मेरी कॉस्ट कम होगी तो मेरा प्रॉफिट ज्यादा होगा। सो देयरफॉर हम लोग यहां पर कुछ भी वेस्ट नहीं करेंगे, हर एक रिसोर्सेस को अच्छे से यूटिलाइज करेंगे। बराबर है। तुम्हारे घर में तुम्हारे पप्पा तुमको क्या है, हमेशा चिल्लाते रहते हैं। क्यों चिल्लाते हैं? हाँ, बिजली का बिल तेरा कौन भरेगा? हाँ, बिजली का बिल कौन भरेगा, बताइए ना, बताइए। हाँ, पप्पा भरेंगे ना। तो पप्पा हमेशा क्या चिल्लाते हैं, जब भी मैं आता हूं यहां पर तुम्हारे रूम का फैन चालू रहता है, जब भी मैं आता हूं वो लाइट चालू रहती है, हाँ, बिजली का बिल तेरा कौन भरेगा? पप्पा भरेंगे। तो पप्पा हमेशा आकर क्या बोलते हैं, चिल्लाते हैं। बराबर है। वैसे ही मम्मी खाना बनाती है, बराबर, और तुम पूरा खाना नहीं खाते हो, तो मम्मी क्या कहती है, पैसे क्या झाड़ पर उगते हैं? हाँ, झाड़ पर आते हैं पैसे, रोज रोज इतना वेस्ट करता है, तुझे पता है सब्जी कितनी महंगी है, तुम्हें पता है आटे और दाल के भाव कितने हैं? क्या ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, मतलब कुछ भी वेस्ट मत करो, हर एक रुपया, हर एक रिसोर्सेज को अच्छे से इस्तेमाल कीजिए। तो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज पे, क्योंकि यहां पर अगर मैं एज अ कंपनी डागाटेन है ना, डागाटेन की एक कंपनी और डागाटेन यहां पर वेस्टेज कर रहा है तो डागाटेन का प्रॉफिट तो कम होगा नहीं। लेकिन डागाटेन की एक कंपनी और डागाटेन यहां पर सारे एम्प्लॉयज को बोल दिया है कि देखो भाई कोई वेस्टेज नहीं होना चाहिए, क्योंकि कंपनी प्रॉफिट में रहेगी तो तुमको भी उसका प्रॉफिट का हिस्सा मिलेगा, ठीक है, तुम्हारी सैलरी हाइक जल्दी जल्दी होगी। तो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज सब लोग ध्यान रखेंगे, सब लोग वेस्ट नहीं करेंगे, और अगर कोई वेस्टेज करते हुए पकड़ा गया तो देखो उसको फाइन लगाएंगे, राइट। बहुत सारे रेस्टोरेंट में होता है, बहुत सारे तीर्थ स्थान पर होता है कि झूठा नहीं डाल सकते हो आप यहाँ पर, कोई यहाँ पर जिसकी भी थाली में झूठा रहेगा एक्सेस नहीं तो वेस्ट कर देते हो, तो तुमको फाइन भरनी पड़ेगी। तो क्या है, सब लोग फिर अच्छे से पूरा की पूरा फिनिश करते हैं, राइट। तो ये क्या है, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। वही कॉन्सेप्ट को आप लोग बिजनेस में लेकर आ जाओ। देखो मैंने क्या कहा था आपको कि मैं ऐसे एग्जांपल्स देता हूं जो कि अपन रियल लाइफ से रिलेट कर सकते हैं, और वही रियल लाइफ के एग्जांपल इकोनॉमिक्स से रिलेट करेंगे। अब बिजली का बिल कौन भरता है? अपने पप्पा भरते हैं। वैसे ही अगर मेरी कंपनी है और मेरी कंपनी में दिन रात मशीनरी चालू है और वहां पर अगर कोई भी प्रोडक्शन नहीं हो रहा है तो क्या बिजली का बिल मेरे यहाँ पर ज्यादा आएगा? तो क्या मैं वहां पर पैसे वेस्ट कर रहा हूँ? क्या मेरे मनी रिसोर्सेस वहां पर वेस्ट हो रहे हैं? अगर मेरे कंपनी में लोग और वो काम नहीं करते, दिन भर टाइम पास करते हैं, आईपीएल देखते हैं, मूवीज देखते हैं ना, किधर? फैक्ट्री में। तो क्या मैं उनको यहाँ पर पैसा दे रहा हूँ? हाँ। तो क्या मेरे पैसे वेस्ट हो रहे हैं? हाँ। तो मुझे इंश्योर करना चाहिए कि काम करते समय पर कोई भी टाइम पास नहीं करना चाहिए। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस, समझ रहे हो? सो Capitalist Economic System में ये लोग क्या करते हैं, एकदम अच्छे से लोगों से काम करवा कर लेते हैं, सारे के सारे प्रोडक्ट्स एंड सारे के सारे सर्विस, सारे के सारे रिसोर्सेस को ऑप्टिमम वे में यूज करना है हम लोगों को, ठीक है। ऑपरेटिव एफिशिएंसी को मेंटेन करना, ऑपरेटिव एफिशिएंसी को इंक्रीज करना। ऑपरेटिव एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है? हमारी हर एक चीज को अगर हम लोग बहुत अच्छे से यूटिलाइज करेंगे तो हमारे रिटर्न्स ज्यादा आएंगे, तो हमारी एफिशिएंसी इंक्रीज होगी। अगर मेरे ऑर्गेनाइजेशन में सारे के सारे लेबर्स और सारे के सारे, अ, जो भी लोग काम करते हैं, अगर वो लोग एकदम अच्छे से कामकाज करते हैं, एकदम अच्छे से कामकाज करते हैं, तो what will happen, what will happen? Operative efficiency increase होगी, ऑपरेटिव एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगा, हमारे प्रॉफिट्स बढ़ेंगे, तो यहां पर कंट्री ज्यादा जल्दी जल्दी ग्रो होगी। सो देखना यहां पर economic growth is likely to be faster, economic growth is likely to be faster. Got it everyone? Are you getting this? Are you getting this? Ownership, profit motive, consumer sovereignty, competition, optimum utilization of resources, operative efficiency, economic. मुझे बताओ यहां पर प्राइसेस कौन डिसाइड करता है? सरकार करती है? नहीं। किसी के पास कोई रेस्ट्रिक्शंस है? नहीं। तो यहां पर प्राइस डिसाइड कौन करता है? Market forces. यहां पर प्राइस कौन डिसाइड करेगा? Market forces. मार्केट फोर्सेस का मतलब क्या होता है, समझने की कोशिश करना। मार्केट फोर्सेस मतलब demand and supply, demand side and supply side. तो डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से प्राइसेस यहां पर डिसाइड होगी, जो कि रीजनेबल प्राइसेस होगी। जितना डिमांड है जितना सप्लाई है उसको देखकर यहां पर प्राइसेस डिसाइड होगी, जिसको हम लोग टेक्निकल भाषा में क्या कहते हैं, जिसको हम लोग टेक्निकल भाषा में प्राइस मैकेनिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? Price mechanism. आपको यही चीज कहां पर आएगी? एमसीक्यू के लिए आएगी कि प्राइस मैकेनिज्म कौन से टाइप के इकोनॉमिक सिस्टम में फॉलो होता है। आपको बताना होगा price mechanism capitalistic economic system में फॉलो होता है, एमसीक्यू। आपको पूछा जाएगा फ्रीडम ऑफ ट्रेड कहां पर है, कैपिटलिस्टिक में, सोशलिस्ट में या फिर, अ, मिक्स्ड में है। फ्रीडम ऑफ ट्रेड कैपिटलिस्टिक में है। आपको पूछा जाएगा कि यहाँ पर प्राइवेट ओनरशिप कहाँ पे होता है, कैपिटलिस्टिक, सोशलिस्ट या मिक्स्ड? प्राइवेट ओनरशिप कैपिटलिस्टिक में होता है। प्रॉफिट, ओनली प्रॉफिट का मुद्दा किसका होता है? Capitalist economic system, सोशलिस्ट या फिर मिक्स्ड? कंज्यूमर सॉवरेनिटी सबसे ज्यादा कहाँ पर होती है? कंज्यूमर सॉवरेनिटी सबसे ज्यादा कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम में होती है। कंपटीशन सबसे ज्यादा कहाँ पर होता है? कंपटीशन सबसे ज्यादा कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम में होता है। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज कहाँ पर होते हैं? Optimum utilization of resources capitalistic economic system में होते हैं। ऑपरेटिव एफिशिएंसी कहाँ पर ज्यादा होती है? ऑपरेटिव एफिशिएंसी यहाँ पर ज्यादा होती है कैपिटलिस्टिक में। इकोनॉमिक ग्रोथ कहाँ पर सबसे ज्यादा होगा? कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी में सबसे ज्यादा ग्रोथ होगा इकोनॉमी का। तो सर मतलब सबसे अच्छा कैपिटलिस्ट है क्या? मैंने कहा। <coughs> तो सोशलिस्ट है? मैंने कहा कुछ। मिक्स्ड है? मैंने कहा कुछ। तो रुको, मैं तीनों एक्सप्लेन करूँगा और फिर आपको बताऊँगा कौन अच्छा है कौन खराब है। सर लेकिन जो आपने एक्सप्लेन किया उस पे से ऐसा लग रहा है कि कैपिटलिस्ट सबसे बेस्ट है। हाँ ऐसे लग तो रहा है, मेरे को भी लग रहा है, लेकिन क्या कैपिटलिस्ट में सब कुछ अच्छा अच्छा है क्या? सब कुछ अच्छा अच्छा है क्या? नहीं, there are also some problems. क्या प्रॉब्लम्स है? ये देखो, ये झगड़े कर रहे हैं, ये देखो ये झगड़े कर रहे हैं, ये देखो ये पैसा कमा रहा है, ये देखो ये काम कर रहे हैं, ये इतना पैसा कमा रहा है और ये देखो कितना सा पैसा दे रहा है इनको, है ना, देखो कितना सा। मतलब ये क्या कहते हैं कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम में there is a social injustice. Rich people rich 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 बनते जाते हैं, रिच रिच बन जाते हैं, and poor people poor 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 ही रहते हैं, क्योंकि क्या है, इनको प्रॉफिट कमाना रहता है, तो ये इन लोगों को बहुत कम वेजेस देते हैं, इनको एक्सप्लॉइट करते हैं, इनसे ज्यादा काम करवा कर लेते हैं। तो there is a social injustice. They are not looking after the human welfare, they are ignoring the human welfare. Social injustice ज्यादा होगा, इनइक्वालिटीज ज्यादा होगी, और अगर इनइक्वालिटीज हो जाती है तो हमारी सोसाइटी दो क्लासेस में बट सकती है। अगर इनइक्वालिटीज बहुत ज्यादा होती है तो दो क्लासेस में बन सकती है, that is rich and poor. तो रिच लोग रिच होते जाते हैं और पुअर पीपल पुअर होते जाते हैं। तो ये इनजस्टिस नहीं होना चाहिए, लेकिन ये डीमेरिट्स है। किसके डीमेरिट्स है? कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम के डीमेरिट्स है। Spends huge amount on advertisement, बहुत ज्यादा अंधाधुंध पैसा किधर भी खर्चा करते हैं, सोच समझ कर नहीं करते हैं, लोगों पर तो बिल्कुल नहीं करते। ये भी एक डिसएडवांटेज है।
और यहाँ पर मोनोपोलीज फॉर्म हो सकती है। What do you mean by monopolies? Monopolies का मतलब होता है कि जहाँ पर तुम अकेले ही इतना यहाँ पर मार्केट को डोमिनेट कर रहे हो और एक समय के बाद जब तुम्हारा ही नाम है और तुमने सारे कंपनीज को खत्म कर दिया, अब तुम ऐसी प्राइस इंक्रीज करोगे, ऐसा लोगों को लूटोगे और कल चलकर लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहता हूँ कि आज जियो और एयरटेल ये एकदम अच्छे प्लेयर्स है मार्केट में, बाकी सारे तो डूब गए हैं या फिर डूबने वाले, बीएसएनएल खत्म हो रहा है, वोडाफोन आइडिया खत्म हो रहा है, लेकिन जियो पीछे से आकर सबको खत्म कर दिया। देखो कभी ऐसा होने नहीं वाला कि सिर्फ जियो रहेगा, एयरटेल भी बहुत अच्छा है, एयरटेल भी बहुत अच्छा कर रहा है, नेक टू नेक कंपटीशन इन दोनों का। लेकिन चलो अज्यूम करते हैं सम, समझने के लिए, कल चलकर एयरटेल ने को भी खत्म कर दिया तो आगे कौन बचेगा? जियो। फिर जियो क्या बोलेगा, देखो बेटा 399 प्राइस था बराबर, 399 था ना पहले जियो ने लाया था, पहले तो फ्री था, फिर 399 किया, और 399 के बाद अभी कुछ 699 है, ऐसा कुछ प्लान है। कल चलकर अगर एयरटेल भी खत्म हो गया तो यही 699 वाला प्लान कल वो 999 में कर लेंगे, करेक्ट ना? तो फिर ये कुछ भी कर सकता है, 299 भी कर दें, टू, तीन हजार भी कर देंगे, 2000 भी कर देंगे, है ना, कुछ भी करेंगे, अपने को नहीं पता। सो मोनोपोलीज कभी भी अच्छा नहीं होता है, क्योंकि मोनोपोलीज में कंज्यूमर को एक्सप्लॉइट किया जाता है, कस्टमर को लूटा जाता है यहाँ पर। तो मोनोपोलीज तो कभी भी नहीं रहना चाहिए भाई, कभी भी नहीं रहना चाहिए मोनोपोलीज। समझ में आ रहा है आप लोगों को? सो ये क्या कहना चाहते हैं यहाँ पर कि Capitalist Economic System तो कितना औसम था भाई, कि जहाँ पर प्राइवेट ओनरशिप है, जहाँ पर पैसा ही पैसा है, जहाँ पर कस्टमर खुश है, जहाँ पर रीजनेबल प्राइसेस है, जहाँ पर कंपटीशन ज्यादा है, उसके कारण क्वालिटी अच्छी होगी, उसके कारण freedom of trade, freedom of choice है, एफिशिएंसी, ऑपरेटिव एफिशिएंसी का ध्यान रखा जाता है, रिसोर्सेज को वेस्ट नहीं करते, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज है, मार्केट फोर्सेस डिटरमाइन करती है प्राइसेस को, प्राइस मैकेनिज्म में काम होता है। तो फिर क्या प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम यह है कि अगर पावर फ्यू पीपल्स के पास जाता है तो वो फ्यू पीपल ही पूरे की पूरे चीज को डोमिनेट करते हैं। वहाँ पर मोनोपोलीज अगर हो गई तो प्रॉब्लम हो सकता है। अगर क्या होगा, रिच क्लास और पुअर क्लास में सोसाइटी बढ़ गई, बट गई, दो टुकड़े हो गए सोसाइटीज में, तो क्या होगा, राइट्स हो सकते हैं। राइट्स मतलब झगड़े हो सकते हैं, है ना, दंगा हो सकता है, राइट्स मतलब दंगा हो सकता है, मारामारी हो सकती है, है ना। तो ये इनइक्वालिटीज होने के बहुत ज्यादा चांसेस है। ह्यूमन वेलफेयर को इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ह्यूमन वेलफेयर को अगर इग्नोर करते हैं तो कोई भी इकोनॉमिक सिस्टम लॉन्ग रन में सर्वाइव नहीं कर पाएगी। तुमको लॉन्ग रन का स्टेबिलिटी चाहिए है तो तुम लोग को ह्यूमन वेलफेयर को कंसिडर करना चाहिए। सोशल इनजस्टिस नहीं होना चाहिए। अगेन सोशल इनजस्टिस अगर होता है तो तुम 1 साल, 2 साल, 3 साल, 5 साल, 10 साल, लेकिन उसके बाद क्या, उसके बाद लॉन्ग रन के लिए तुम्हें सोशल जस्टिस के बारे में भी देखना पड़ेगा, ठीक है। तो सिर्फ शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से नहीं, तुम्हें लॉन्ग रन पर्सपेक्टिव से देखना है। और Capitalist Economic System में ये कुछ डीमेरिट्स भी हो सकते हैं। हाँ जी, हमने Capitalist Economic System के मेरिट्स भी देखे। हाँ जी, मैंने आपको इतना इतना इजी वे में समझाया है ना भाई, सिर्फ पॉइंटर्स से। अगर आप बुक में जाओगे और अगर आप बुक की लैंग्वेज पढ़ोगे, बुक की कॉम्प्लेक्स थियरी लैंग्वेज पढ़ोगे, अरे भाई भाई दिमाग के ऊपर से जाएगा। लेकिन मैं सारी चीजें आप लोग को बुक में रिलेट कर कर दिखाऊँगा। बुक में इस पर तीन पेजेस होंगे ना, दो तीन पेजेस या तीन चार पेजेस होंगे। कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक के फीचर पहले बताएँगे, फिर कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक के मेरिट्स बताएँगे, फिर कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक के डीमेरिट्स बताएँगे, और सब में यही पॉइंट्स होंगे, इसी को थोड़ा सा ट्विस्ट एंड टर्न कर कर दिया जाएगा। और थ्योरी पढ़ोगे ऐसे कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में दी जाएँगी और दिमाग खराब होगा। लेकिन अब जब ये मैंने कहानी आपको सुना दी है, जब ये पॉइंटर्स मैंने आपको बता दिए, और अब चलकर मैं नेक्स्ट लेक्चर में बताऊँगा आपको, अब चलकर मैं आपको बुक में लेकर जाऊँ तो you would be like sir this is so simple, this is so simple, फटाफट इसी पे तो एमसीक्यू आते हैं भाई, यही कीवर्ड से इसको कॉन्सेप्चुअली समझना जरूरी है, क्योंकि ये यहाँ पर इस एग्जाम में हम लोग को कुछ लिखना नहीं है, सौ मार्क्स का पेपर, हम लोग को कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए, हम लोग को टेक्निकल भाषा समझ में आनी चाहिए, हमको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। चार ऑप्शंस अपने पास है, we have to apply the concept and we have to give the right answer. तो थोड़ा सा स्मार्टली पढ़ाई करना पड़ेगा। क्या है? थोड़ा सा स्मार्टली पढ़ाई करना पड़ेगा। समझ में आ रही है बात? तो चलिए आज अपन यहीं पर रुकेंगे। किधर? Capitalist Economic System कर कर आज रुकेंगे। नेक्स्ट इसमें मैं आपको सोशलिस्ट के बारे में बताऊँगा। सोशलिस्ट की कहानी तो बड़े ही मजेदार है बेटा, बहुत मजा आने वाला है सोशलिस्ट में। लेकिन आज हम लोग यहाँ पर रुकते हैं। I hope that you have enjoyed the sessions out there. तो बजावाड़ी अगर आपको मजा आ रहा है तो फटाफट से आप लोग यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा हमारी संकल्प बैच ओवर देयर। आप लोग के लिए बहुत ही अमेजिंग खबर है, जो कि है क्या, ये देखिए आप लोगों के लिए खबर है बेटा, Unacademy के ca Foundation के subscription is free for seven days. आज आप लोग एनरोल कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी लिंक को पिन कर देंगे, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक है, उस लिंक पर जाइए, आपका मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी डाल दीजिए, ओटीपी आएगा और संकल्प बैच को एनरोल कर कर लेक्चर्स फ्री में देखिए सात दिन के लिए, एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। लेकिन एनरोल करने के लिए लिमिट है पंद्रह, सोलह और सत्रह। पंद्रह, सोलह और सत्रह को तुम्हें एनरोल करना है। हाँ जी, पंद्रह, सोलह, सत्रह को तुम्हें एनरोल कर लेना है और जब एनरोल करोगे वहाँ से सात दिन की क्लासेस फ्री में मिलेगी। Take a experience of the platform, मजा आएगा। कैसे यहाँ पर स्क्रीन दिखता है, कैसे वहां पर पीडीएफ्स होती है, कैसे वहां पर तुम्हें चैट बॉक्स में ऑप्शंस होते हैं, कैसे वहां पर तुम हैंड रेज कर सकते हो, कैसे हम लोग वहां पर बात कर सकते हैं आफ्टर रेजिंग द हैंड, ठीक है, कैसे डाउट सेक्शन में तुम डाउट डाल सकते हो, all the features over that बहुत ही अमेजिंग तरीके से समझ में आ जाएगा। Have a hands on experience on it and then definitely you can go and purchase. अगर सात दिन फ्री लेने के बाद भी तुम्हें पता है कि तुमको लेना ही छह सब्सक्रिप्शन, तो मैं कहूंगा कि पहले ही ले लीजिए। आपको पता चल गया है, सारे टीचर्स आपको पांच दिन से पढ़ा रहे हैं, आपको ये चीज सारी पता चल गई है, तो मेरे हिसाब से आप जाइए और डायरेक्टली क्या कर लीजिए, सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो, ठीक है जी। तो Unacademy के ऐप पर जाओगे, वैसे ही वहां से सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। On a safer hand my personal suggestion is take a nine month subscription. अगर गलती से किसी कारणवश कुछ ना कुछ हो जाए, एग्जाम कब होगी हमें नहीं पता, कैसे होगा क्या होगा, ठीक है, तो आप लोग नाइन मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेकर सेफ प्ले कीजिए। This is my suggestion for you guys. बाकी आप लोग डिसाइड कर सकते हो, छह महीने का लेना है तो छह महीने का भी सब्सक्रिप्शन बिल्कुल ले सकते हो, ठीक है जी। यहां पर आपको प्लस बैच में क्या मिलेगा, आपको यहां पर स्ट्रक्चर्ड कोर्स, मतलब क्या है, टाइम पर बैच खत्म होगी, टाइम पर रिविजन हो गए, टाइम पर सारी सारी चीजें हम लोग कवर अप करेंगे। आपको नोट्स मिलेगी आपके एजुकेटर्स की, डाउट सॉल्विंग अमेजिंग तरीके से होगा, आप लोग डाउट को पोस्ट कर सकते हैं, हैंड रेज कर कर बात कर सकते हो। सब्जेक्ट वाइज इवैल्यूएटेड टेस्ट बीच बीच पे आपकी होती रहेगी। और अगर आपका क्लास पार्टिसिपेशन अच्छा है, अगर आपका इवैल्यूएटेड टेस्ट अच्छा है, तो हम लोग आपको 300 प्लस एलाइट ग्रुप में ऐड करेंगे, जहां पर आपको specific mentoring from your teachers आपको मिलेगा। और इसी तरीके से आप एक्सेल कर सकते हो 300 प्लस लाने में। वी बिलीव ओवर here कि वैल्यू ऑफरिंग ज्यादा से ज्यादा कैसी हो, ज्यादा से ज्यादा बच्चे पास कैसे हो, वी बिलीव इन दैट। हमारे रिजल्ट्स पास के बहुत अमेजिंग रहे हैं और बहुत सारे बच्चे यहाँ पर बहुत अच्छा स्कोर किए हैं। अनलिमिटेड आपको व्यूज मिलेंगे, आप कितनी भी बार देख सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है जी। सो यहाँ पर बच्चा पार्टी ये होगा कुछ आपका टाइम टेबल। आप टाइम टेबल को नोट कर लीजिए। पंद्रह तारीख से मैं आपको मिलने वाला हूँ सवा दस बजे सुबह है। कहाँ पर? सवा दस बजे सुबह मैं आपको मिलूंगा प्लस क्लास में। वैसे ही लॉ के टीचर आपको मिलेंगे साढ़े आठ बजे, साढ़े आठ से दस बजे, सवा दस से पौने बारह मैं आपको मिलूंगा। फिर आपका मैथमेटिक्स के टीचर जो कि हितेश सर आपको मिलेंगे बारह बजे से डेढ़ बजे तक, आधे घंटे का आपका ब्रेक होगा और फिर आपको दो बजे से साढ़े तीन बजे तक अकाउंटिंग का होगा सेशन। उसके बाद नो क्लास जोन है। We believe in self study, we believe that कि कॉम्पिटेटिव कोर्सेज जो होते हैं उसमें सेल्फ स्टडी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है and we believe in that. और हम आपके लिए एक पूरा सेकेंड हाफ आपको सेल्फ स्टडी के लिए दिया है। आपके कॉलेजेस का या फिर आपका जो कुछ भी दूसरा काम होगा वो भी आप वहां पर कर सकते हो। सो ये है हमारी बहुत ही सॉलिड टीम यहाँ पर आपके सामने। You can enrol to the batch और जो भी आपकी कोई क्वेरीज है आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो।
and you can get started with your plus classes. So thank you so much everyone. Tata, bye bye, take care. If you haven't subscribed to this channel, जल्दी से जाकर subscribe कर लीजिए। अगर आपको video अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए। See you soon in the next class. Bye bye, tata and take care guys.